अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ हम सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाएंगे पिज़्ज़ा, Home Made Pizza. ये मैंने घर में बनाया है। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए तीन ingredients, tomato, capsicum and onion. इन तीनों को इन तीनों को मैंने राउंड शेप में काटा है। आप कोई और भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। ये चिकन को मैंने मैरिनेट करके रखा हुआ था, इसको मैंने पकने के लिए रख दिया है। ये है चीज़, मोज़रेला चीज़, जो इसके ऊपर मेन इंग्रेडिएंट्स है पिज़्ज़े का। ये मैंने उसको क्रश कर लिया है, चीज़ को बारीक बारीक क्रश करके रख दिया इसको मैंने साइड पे। उसके बाद हमने सॉस घर में ही बनाई। उसके लिए हमें टोमेटो केचप ली, उसमें मिर्चें डाली और पाउडर धनिया और गरम मसाला डाल के उसको मैंने गर्म कर लिया। और ये मैंने आटा दो घंटे पहले उसको गूंद के रख लिया था, काफ़ी अच्छा फूल गया हुआ था ये भी। तो इसके लिए हमें इसका एक पेड़ा बना लेंगे। ये प्यारा सा एक पेड़ा बन गया। इसको हम राउंड शेप में इसकी रोटी बना लेंगे। उसके ऊपर हमने सॉस ऐड की। सॉस के बाद उसके ऊपर हमने ये चीज़ स्प्रेड की। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। गार्निशिंग आप अपने तरीके से कर सकते हैं, जैसे भी बनानी हो। फिर उसके हम ऊपर हमने कैप्सिकम लगाई। ये भी अपनी मर्ज़ी है, आप जिस तरीके से मर्ज़ी उसको डेकोरेट कर सकते हैं। फिर उसके ऊपर वो जो मैंने चिकन फ्राई किया था वो टोमेटो एंड इसके ऊपर एंड पे मैंने अनियन डाला और एंड पे फिर मैंने उसके ऊपर चीज़ स्प्रेड कर दी। ये देखिए, ये भी आपकी मर्ज़ी है, आप जितनी चीज़ डालना चाहें, ज़्यादा कम, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है, इसका कोई मसला नहीं है। पिज़्ज़ा आपका हर हाल में अच्छा ही बनेगा इंशाल्लाह। ये मैंने अवन को मैरिने सॉरी प्री हीट होने के लिए रख दिया था। आधा घंटा पहले हमने इसको प्री हीट कर लिया। अब हमारा पिज़्ज़ा जो है वो हम इसमें रख देंगे। पंद्रह से बीस मिनट में जो हमारा पिज़्ज़ा है वो रेडी हो जाएगा। तो दस मिनट के बाद हम इसको दोबारा ओपन करके देखेंगे, खोलेंगे, देखेंगे कितना हमारा रेडी होगा। और उसके कॉर्नर्स पे हम ना इसको ग्रीस कर देंगे ऑयल से या देसी घी से, ताकि वो उसके कॉर्नर्स जो हैं वो हार्ड ना हो। तो ये देखिए जी, बीस मिनट बाद हमारा पिज़्ज़ा माशाल्लाह से बहुत अच्छा, बहुत लजीज। तो आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।